दोस्तों, bihar की जनता तो बहुत ही ज़्यादा छुपी रुस्तम निकली और उसने सारे exit pol वाले को बहुत अच्छे से घुमाया और महागठबंधन को शुरू में तो बहुमत दिखा दिया या बता दिया कि हम महागठबंधन को दे रहे हैं, लेकिन साथ अंदर ही अंदर NDA का देते रही। ये bihar में करप्शन के विरुद्ध, लाल फीताशाही का विरुद्ध, परिवारवाद के विरोध में ये साफ साफ मैसेज है कि अब bihar में सब नहीं चलेगा। दोस्तों, अब वाकई में bihar चेंज हो रहा है। bihar फिजिकली तो चेंज हो ही रहा है, bihar मेंटली भी चेंज हो रहा है। पहले जहां bihar में बिजली आना एक खबर बनती थी, लोग कहते थे अरे लाइन आ गई यार, लेकिन अब क्या होता है कि अब बिजली नहीं आना खबर बनते हैं। लोग कहते हैं अरे बिजली कैसे चली गई यार। अब bihar का शायद ही कोई ऐसा गांव बचा होगा जहां बिजली नहीं होगा, और इक्का दुक्का गांव जो किसी टेक्निकल कारणों से बचा होगा वो सब के सब बीजेपी विरोधी जो बुद्धिजीवी हैं वो बीजेपी विरोध के लिए ढूंढ सकते हैं। दोस्तों, bihar के लोगों ने ये बता दिया कि उन्हें विकास से मतलब है, उन्हें अच्छे सड़कें चाहिए, उन्हें शिक्षा से मतलब है, उन्हें महिला उत्थान से मतलब है, क्योंकि नीतीश जी द्वारा ये सब जो काम किए गए थे वो वाकई में bihar को एक फर्श से अर्श पर ले जाने से कम अच्छा काम नहीं था। हाँ दोस्तों, ये बात तो सही है कि एंटी इनकम्बेंसी नाम की कोई चीज़ भी होती है और आरजेडी को सीटें तो मिलेगी, ये बात तो तय था। दोस्तों, इतना तो तय था कि आरजेडी को सीटें मिलेंगी, लेकिन जिस तरह से exit pol वाले दिखा रहे थे, ये कोई भी, ये कोई भी सुशासन प्रिय या शांति प्रिय व्यक्ति को विचलित कर सकता था, क्योंकि एंटी इनकम्बेंसी नाम की भी कोई चीज़ होती है। तो दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं एंटी इनकम्बेंसी होती क्या चीज़ है। दोस्तों, एंटी इनकम्बेंसी को आसान भाषा में ऐसा समझिए कि अगर आप डेली का डेली, अगर आप डेली का डेली कोई अपना पसंदीदा चीज़ को खा रहे हैं तो पक्का आपके दिमाग में ये बात आएगा कि यार आज वो ट्राई करते हैं। मतलब वो कितना भी अच्छा क्यों ना हो, आपके मन में आएगा थोड़ा सा चेंजेस करते हैं। लेकिन मैं ये सोच रहा था कि पसंदीदा चीज़ को छोड़कर, मतलब बोर होकर दूसरे चीज़ को ट्राई करने का मतलब ये है कि हम दाल भात जैसे हेल्दी चीज़ें खा रहे हैं, उसको छोड़ के क्या जहर को ट्राई कर लिया जाए। कुछ ऐसी बातें होती है ना जब कोई आरजेडी को जिताने की बातें करता है, क्योंकि आरजेडी का शासनकाल देखा जा चुका है, वो पंद्रह सालों में क्या-क्या होता था। वो पंद्रह सालों में ये होता था कि आप कोई धंधा चालू करो, नहीं चला तो भूखे मरो, और चल गया अगर आप अच्छे से कमा लिए तो धंधे का एक बड़ा हिस्सा रंगदारों को दो, और नहीं दोगे तो आपके साथ कुछ भी हो सकता है। और दोस्तों, सड़क पर चलना चैलेंज होता था, पाँच किलोमीटर दस किलोमीटर यात्रा के लिए सोचना पड़ता था। और तो और हम लोग को कहीं भी जाने और आने के लिए हमें सूरज को देख के काम करना पड़ता था। मतलब सूरज ढलना शुरू हो गया ना तो बस आना जाना बंद कर दो।
महिला तो महिला, पुरुष को भी सोचना पड़ता था, लेकिन नीतीश कुमार के शासनकाल में सब चीज़ें बदली है। तो दोस्तों अब ये सवाल उठता है कि exit pol वाले सब के सब गलत कैसे हो गए? वैसे अगर माना जाए तो exit pol हमेशा सही नहीं होता, क्योंकि अनुमान तो अनुमान होता है, लेकिन 80 परसेंट से ज़्यादा मामलों में exit pol सही होता है। तो इस मामले में exit pol गलत कैसे हो गया? बहुत सारे जो exit pol जो बता रहे थे वो एकाएक उनके विरोध में रिजल्ट कैसे आ गया? दोस्तों एक कारण जानने के लिए आपको कुछ बातें बताना चाहता हूँ। दोस्तों इसका असली कारण जानने से पहले आपको कुछ बातें बता दूं। सबसे पहली बात, जो बीजेपी विरोधी होते हैं उनके जो तर्क रहते हैं बीजेपी के विरोध में इतने बड़े बिना सर पैर के रहते हैं कि कोई भी आदमी सुनकर ही उसे सीधे खारिज कर सकता है। उनके तर्क या तो कुतर्क होते हैं या कोई भी आदमी के दिमाग में बैठेगा ही नहीं, इस टाइप के होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर देखा जाए तो कल क्या है कि सुबह सुबह जब महागठबंधन को बढ़त मिल रही थी तो जो बीजेपी के विरोधी थे, जो महागठबंधन के सपोर्टर थे, जो करप्शन के सपोर्टर थे, वो क्या कह रहे थे कि अब देखो, अब देखो, अब बीजेपी की वाट लग रही है, अब देखो, अब NDA डूब रहा है। तो कह रहे थे कि ये देखिए अब NDA अपनी असली जगह पहुंच रहा है और bihar की जनता NDA और बीजेपी और जदयू को, मतलब कह रहे थे कि bihar की जनता नरेंद्र मोदी जी को और नीतीश कुमार जी को अपनी असली जगह दिखा रही है। मैंने बोला ठीक है। और जो बीजेपी समर्थक है ना, वो बस थोड़ा सा दिल पर पत्थर रख के चुप थे। लेकिन जैसे ही परिणाम उल्टा होने लग गया दस बजे के बाद, तो उसके बाद अब उसके बाद अब महागठबंधन के समर्थक, उसके बाद करप्शन के समर्थक, उसके बाद बीजेपी विरोधी ये बात कहने लग गए कि यार ईवीएम का बहिष्कार करो, ईवीएम में गलती है। तो मैंने पूछा कि भाई ईवीएम को क्यों बहिष्कारित करें? अगर मान लीजिए कि फिर पोजीशन पलट जाए और शाम के टाइम में अगर आपकी सीटें आप जीत लें तो क्या ईवीएम को सही मानेंगे? बोलता हाँ। तो मैं बोला और अगर और अगर महागठबंधन हार जाए तो? तो बोलता ईवीएम गलत है। तो दोस्तों बीजेपी विरोधियों की यही आदत है, मतलब उनका एक कहना है, चाहे दिल्ली के केजरीवाल जी रहे, केजरीवाल जी का जब भी वो चुनाव हारते हैं, लोकसभा हारते हैं या कोई भी चुनाव हारते हैं तो सीधे कहते हैं ईवीएम खराब है। लेकिन जब दिल्ली के सत्तर से सड़सठ सीटें लेके आते हैं तब कहते हैं नहीं, दिल्ली की जनता ने तो यार कमाल कर दिया, उन्होंने एकदम अपनी बुद्धि का सटीक प्रयोग करके अच्छे लोगों को जिताया है। मतलब कि इनका ये कहना है कि अगर इनको नाचने नहीं आया, जिस जिस आंगन में ठीक से नहीं नाच पाए या नाचने की प्रतियोगिता हार जाएंगे, वो आंगन को टेढ़ा ही कहेंगे। अगर ये क्रिकेट खेल रहे हैं और जो एम्पायर इनके खिलाफ कोई डिसीजन ले लिया या इनके विरोध में कोई डिसीजन ले लिया, वो एम्पायर इनके नज़र में गलत होता है, वो विरोधी जो खिलाड़ियों से मिला हुआ होता है। लेकिन जो एम्पायर इनके फेवर में बात कर लिया वो एम्पायर एकदम सबसे बेहतर है, अच्छा एम्पायर है। मतलब इस टाइप के बेसर पर के लॉजिक देते हैं। इस टाइप के लॉजिक केवल बीजेपी विरोधी ही नहीं देते हैं, बीजेपी विरोधी कुछ न्यूज चैनल भी देते हैं।
तो जब जनता से जब पूछा गया था, exit pol का मतलब ही क्या होता है, जनता से पर्सनली पूछना कि आप किसके पक्ष में हैं, किसको लाना चाहेंगे, किसको हटाना चाहेंगे। तो जनता बेचारी ये कुतर्क से बचना चाहती है, क्योंकि हर ईमानदार आदमी, हर ईमानदार आदमी का खून खौल जाता है, हर ईमानदार आदमी का दिमाग काम करना बंद कर देता है, शौक में आ जाता है जब वो इस टाइप का बेहुदा लॉजिक सुनता है। तो वो आदमी सोचा कि भैया पूछने हैं तो उनको वही बात बोल दो जो ये चाहते हैं, बेमतलब के जो सवाल करेंगे, बेमतलब के जो मेरा सर खाएंगे, उससे मेरा बचत हो जाए। सीधे पूछना है भैया आप किसको देंगे, भैया हम तो महागठबंधन को देंगे। किनको देंगे? जी हम तो आरजेडी को देंगे, तेजस्वी जी को हम बनाएंगे, युवा है। वही चीज न्यूज चैनल वाला रिकॉर्ड करके exit pol के रूप में सबको दिखा दिए। अब आप कहेंगे कि लोग बीजेपी के विरोध में बोलने से क्यों नहीं डरते, वहां क्या बीजेपी वाले उनको कुतर्क नहीं देंगे? तो मैं आपको बोलता हूँ भैया कि बीजेपी वाले, बीजेपी सरकार का तो नहीं पता, लेकिन बीजेपी के जो समर्थक है ना, वो सबसे पहली बात ईमानदारी के समर्थक हैं, लोकतंत्र के समर्थक हैं। चैनल तक अगर कोई बीजेपी वाले या बीजेपी चैनल या कोई भी बीजेपी से रिलेटेड आदमी पूछने गया और अगला बोल दिया ना कि सर हम बीजेपी को नहीं देंगे, तो बस वो समझ जाएगा कि नहीं यार छोड़ दो, हर आदमी को अधिकार है, बस इतना काफी है कि उसे बीजेपी को वोट नहीं देना है, ज्यादा तर्क वितर्क नहीं करते। तो दोस्तों यही वजह रही कि exit pol तो महागठबंधन की तरफ गया, bihar की जनता ने बताया तो कि हम महागठबंधन को दे रहे हैं, लेकिन पिछली खिड़की से, पिछले दरवाजे से धीरे से अपने मन में बात रखते हुए NDA के ऊपर उन्होंने वोट बरसा दिए। दोस्तों पहले करप्शन की बातें चोरी छिपे होती थी, पहले करप्शन की बातें लोग अकेले में करते थे, लेकिन अब तो ऐसा हो गया कि करप्शन का सपोर्ट खुलेआम टीवी चैनलों में सब जगह ओपनली लिया जा रहा है और ईमानदार आदमी को भी, ईमानदार आदमी को सब कुछ प्रमाण रहते हुए भी खुल्लम खुल्ला गलत बताया जा रहा है। लेकिन दोस्तों मैं आपको अभी बता दूं कि अब ये जनता वो जनता नहीं रही, और अब आप देख लीजिएगा, अब आप देख लीजिएगा bihar किस कदर विकास करता है, क्योंकि अब bihar के लोगों का सोच बदल चुका है। bihar के लोग अब सड़क पर वोट देते हैं, अब बिजली पर वोट देते हैं, और अब चौबीसों घंटे शहर हो चाहे गांव हो, मिलने वाले पानी पर वोट देते हैं। और ये वाकई में संकेत दे रहा है कि bihar अब बदल रहा है। और मुझे पूरा उम्मीद है कि अगले बार की जब गणना होगी ना, अगले बार की जब जनगणना होगी, तो bihar का जो स्तर सबसे शिक्षा क्षेत्र में पिछड़ा हुआ आता है ना, वो जरूर अब ऊंचा उठेगा और धीरे धीरे उठता ही जाएगा। और हाँ दोस्तों, अब ये बात विशेष तौर पर महागठबंधन के सपोर्टरों के लिए या आसान भाषा में कहूँ तो सारे के सारे बीजेपी विरोधियों के लिए है। जैसे कि हमारे देश में परंपरा चली आ रही है कि जब बीजेपी विरोधी अपने कर्मों से चुनाव हारते हैं, अपनी गलतियों से चुनाव हारते हैं और उनके पास बोलने के लिए कुछ नहीं रहता, तो एक आसान सा तरीका अपनाते हैं और वो बातें रहती हैं और वो काम रहती है ईवीएम मशीन पर रोना धोना, ईवीएम मशीन पर ठीकरा फोड़ना, सारी गलती ईवीएम मशीन पर मढ़ देना और ईवीएम का बहिष्कार करते हुए रोने धोने का प्रोग्राम करना।
तो दोस्तों, ये प्रोग्राम अलग-अलग चैनलों पर अलग-अलग समय रखा गया है। आप चाहे तो वहाँ पर जाकर अपना रोने धोने का कार्यक्रम कर सकते हैं और नहीं तो वो टीवी चैनल देखकर भी अपना रोने धोने का रस्म अदायगी कर सकते हैं। भैया रोने धोने से ही मतलब है, चाहे तो वहीं चले जाओ और नहीं तो टीवी देखकर ही अपना रोना धोना कर लो। और हाँ दोस्तों, जिनके जिनके मन में लड्डू फूटा है NDA को जीतता देखकर, और जिनके जिनके मन को ये संतुष्टि मिली है, एक परम आनंद की प्राप्ति हुई है कि अब bihar अपने ऊंचाइयों को छुएगा, अब bihar बदल रहा है, वो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, क्योंकि खुशियाँ बांटने से बढ़ती है। और भैया आप अगर खुश हो ना तो मेरे को भी थोड़ा खुश कर दो ना, इसको लाइक कर दो, और अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी कर दो यार। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए और एक राष्ट्रवादी विचारों के साथ।